Hello and welcome to SPM IAS Academy Exam Essentials. इस सीरीज़ में जैसा कि आपको पता है कि हम एक टॉपिक लेते हैं और उस टॉपिक को प्रीलिम्स और मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से एनालाइज करते हैं और आप अपने आंसर्स लिख करके सबमिट कर सकते हैं ऑन this address जो यहाँ पर दिया हुआ है। SPM students can submit their answer for evaluation purpose. आज का टॉपिक मैंने लिया है जीएस पेपर थ्री से, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, एनवायरनमेंट का टॉपिक है। टॉपिक जब स्टार्ट करा था बनाना तो लगा था उतना बड़ा नहीं भी होगा, लेकिन जैसे जैसे मैं बनाता गया मैंने आई आई से कि थोड़ा मिस्टेक हो गया, ज़्यादा ही डायमेंशन ऐड कर दिए और ज़्यादा डायमेंशन ऐड करने की वजह से टॉपिक बहुत बड़ा हो गया है। लेकिन फिर अब मुझे लगा कि अब आज रिलीज़ तो करना ही है, तो बड़ा टॉपिक है, कोई बात नहीं, इसको मैं करता कराता जाता हूँ आपको। मैं थोड़ा सा स्पीड अपनी फास्ट रख रखूँगा और because topic technical nature का है तो कुछ कुछ चीज़ें समझने में कई बार बीच बीच में प्रॉब्लम होगी। कुछ भी चीज़ अगर आपको नहीं समझ में आए तो आप लिख दीजिएगा कमेंट सेक्शन में, मैं कल वाले टॉपिक में आपके सामने उन चीज़ों को एक बार फिर से एक्सप्लेन कर दूंगा अगर आप कुछ भी नहीं समझ पा रहे हैं, क्योंकि आज का टॉपिक में थोड़ा टेक्निकलिटीज़ भी आ जाएंगी। अच्छा, स्टार्ट करते हैं बिल्कुल बेसिक से, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट। सबसे पहली बात तो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट होता क्या है, उससे पहले ये सॉलिड वेस्ट क्या होता है। देखो जी, यहाँ पर जो कुछ भी आपको दिख रहा है वेस्ट वेस्ट चीज़ें हैं, आज के टॉपिक में बहुत इमेजेस का यूज़ रहेगा। ये जो आपको दिख रही हैं सारी वेस्ट चीज़ें, ये सब कुछ सॉलिड वेस्ट है। अब इस सॉलिड वेस्ट में क्या हो सकता है, ये लैपटॉप वैपटॉप जो पुराने दिखते हैं, इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट, ये भी इसका सॉलिड वेस्ट का पार्ट है। जो फूड आइटम्स आपको दिख रहा है यहाँ पर पुराना, ये भी सॉलिड वेस्ट का पार्ट है। यहाँ पर आप जो पुराने पेपर्स, पुराना मेटल, जो भी डिस्कार्डेड चीज़ें आप देखते हो वो सब सॉलिड वेस्ट का पार्ट है। बोले तो हमारी जो डस्टबिन होती है घरों की, उसमें जो कुछ भी निकलता है, डिस्कार्डेड चीज़ें होती हैं, अनवांटेड मटेरियल, जितना भी सॉलिड का है, है ना, एक्सेप्ट लिक्विड एंड गैशियस जो है, वो सब कुछ सॉलिड वेस्ट वाला ही चीज़ आ जाती है। वेरियस सोर्सेज से है, घरों से, इंडस्ट्री से, कॉमर्शियल एस्टैब्लिशमेंट से, कंस्ट्रक्शन साइट से, जो वो जो होता है जब किसी चीज़ को तोड़ा जाता है, घरों को, पुराने घरों को तोड़ा जाता है, जो कंक्रीट के स्ट्रक्चर से तोड़े जाते हैं, तो वो सब भी जो निकलता है वो भी सॉलिड वेस्ट होता है। तो ये सारी चीज़ें अपनी आ जाती हैं सॉलिड वेस्ट में। अब अगली बात पर आ जाते हैं कि ये सॉलिड वेस्ट जो होता है, ये सॉलिड वेस्ट के कौन-कौन से टाइप्स होते हैं। अब देखिए, इसका कोई फिक्स्ड क्राइटेरिया नहीं है कि क्या टाइप्स हैं, कैसे हैं, लेकिन because जैसा मैंने बोला कि बनाते बनाते मुझसे कुछ ज़्यादा ही बन गया, तो मैंने जितनी भी टाइप्स हो सकती हैं सारी मेंशन कर दी। सॉलिड वेस्ट की कितनी टाइप्स हो सकती हैं मैं आपको एक एक करके दिखाता हूँ। एक जो अपने पास में सबसे कॉमन क्राइटेरिया होता है सॉलिड वेस्ट के टाइप्स बताने का, ये होता है बायोडिग्रेडेबल वेस्ट, इसको बोला जाता है। जैसा कि नाम से ही क्लियर है, बायोडिग्रेडेबल, ये बायोलॉजिकली अपने आप से ही डिग्रेड हो जाता है, अपने आप से ही वापस मिक्स हो जाएगा नेचर में, फिर से नेचर का अपने आप से पार्ट बनता है। अब जैसे प्लांट जो वेस्ट होता है, जो घर का बचा हुआ खाना होता है, या जो जो सब और नेचुरली जो प्लांट प्लांट होते हैं, डेड एनिमल्स या कुछ भी, ये सब बायोडिग्रेडेबल चीज़ें हैं। ये सब चीज़ें आप बाहर फेंक दोगे, अपने आप वापस जा कर के ये मिक्स हो जाएगा मिट्टी में, फिर से उसका पार्ट बन जाएगा। कॉमन एग्जाम्पल हो सकता है फूड स्क्रैप्स, जो बचा हुआ फूड का है, है ना, यार्ड का वेस्ट, पेपर, टेक्सटाइल्स इसमें होता है, पेपर भी इजीली सॉइल में मिक्स होकर के वापस रिसाइकल हो सकता है, तो बायोडिग्रेडेबल इसको बोला जाता है। इसकी कैरेक्टरिस्टिक है that this can decompose naturally, है ना, नेचुरली ये डिकम्पोज कर जाता है, ये इसकी कैरेक्टरिस्टिक होती है। अच्छा, अगली बात करते हैं second category is non biodegradable, जो नेचुरली डिग्रेड नहीं होगा इसको बोला जा रहा है। इसमें क्या हो सकता है, प्लास्टिक्स है, प्लास्टिक्स नहीं होता है, मेटल्स है, ग्लास है, ये सब नॉन बायोडिग्रेडेबल होता है। थर्ड होता है म्यूनिसिपल सॉलिड वेस्ट। अब म्यूनिसिपल सॉलिड वेस्ट जो होता है ये घरों से जो निकलेगा, हमारे घरों से निकलता है, ऑफिस से, स्कूल से निकल रहा है, इनको बोला जाता है। ऑनेस्टली देखा जाए म्यूनिसिपल सॉलिड वेस्ट में it will be a combination of a biodegradable and non biodegradable, इन दोनों का कॉम्बिनेशन है। बायोडिग्रेडेबल या non biodegradable based on the waste में क्या चीज है उसके नेचर पे क्लासिफिकेशन है। म्यूनिसिपल सॉलिड वेस्ट बोल, बोला जा रहा है सोर्स के बेसिस से है, जो घरों से निकलता है, स्कूल से निकलता है, हमारे जो इंस्टीट्यूशंस होते हैं, ऑफिसेज जो हैं उनसे निकल रहा है, ये सब म्यूनिसिपल में डाल दिया जा रहा है। It will be a combination of this and this only. Third बोला जाता है इंडस्ट्रियल वेस्ट। इंडस्ट्रियल वेस्ट को सेपरेट इसलिए करा जाता है क्योंकि इंडस्ट्रियल वेस्ट थोड़ा ज़्यादा टॉक्सिक हो सकता है, डिपेंडिंग ऑन कौन सी इंडस्ट्री है। अब मान लीजिए कोई केमिकल फैक्ट्री है, वहाँ से जो वेस्ट निकल रहा है वो तो ऑब्वियस सी बात है बहुत टॉक्सिक हो सकता है। सिमिलरली कुछ और टाइप की फैक्ट्री है, वहाँ से अलग टाइप की चीज़ें निकल सकती है। जगह जगह पर इंडस्ट्रियल वेस्ट जो होता है वो अलग अलग हो सकता है। इसमें क्या होता है, मैन्युफैक्चरिंग जहाँ जहाँ पर होती है उन जगहों के हिसाब से अलग चीज़ बनती है। इसमें जनरली केमिकल्स होते हैं, मेटल्स होते हैं इसमें। सो ये सारी चीज़ें इंडस्ट्रियल वेस्ट में आती हैं। शायद जब आप यूट्यूब वीडियो में देखेंगे तो थोड़ा फॉन्ट साइज़ छोटा हो गया, शायद आपको नहीं दिखेगा, मैं इसको थोड़ा बड़ा भी कर दूंगा अभी लिखते हुए। नेक्स्ट अपने पास में होता है हजार्डस वेस्ट। सी हजार्डस जो नाम होता है इसका मतलब है जो कि पोटेंशियल हार्म कर पाए, हम ह्यूमंस के लिए हार्मफुल हो सकता है, डायरेक्टली हार्मफुल है। वैसे तो सारा ही वेस्ट हार्मफुल हो सकता है, बट ये डायरेक्टली हार्मफुल हो जाए एक्सपोज्ड होते ही, इसको बोलते हैं हजार्डस। इसमें जनरली क्या होती है, टॉक्सिक चीज़ें होती हैं। टॉक्सिक मतलब जो हमें, हमारे लिए, हमारी हेल्थ को ख़त्म खराब करे, पॉइजनस हो सकता है, टॉक्सिक बोला जाता है। या फिर इसमें कॉरोसिव हो सकती हैं चीज़ें जो कोरोड कर दें चीज़ों को, उनको हजार्डस बोला जाता है।
फ्लेमेबल इसमें हो सकती है चीज़ें जो आग लग जाए जिनमें, तो ये सब में आ जाता है, हजार्डस हो रहा है। इसमें अपने पास में जैसे कॉमन हो सकता है हजार्डस वेस्ट में पेस्टिसाइड्स। आप सबको पता है कि अपने जो एग्रीकल्चरल फील्ड होती है उनमें पेस्टिसाइड्स यूज़ होते हैं, तो बोला जा रहा है कि ये इसका एग्जाम्पल हो सकता है, जो अपने पेस्टिसाइड्स होते हैं वो इसका एग्जाम्पल है। मेडिकल वेस्ट इसका वैसे एग्जाम्पल हो सकता है हजार्डस वेस्ट में, मेडिकल वेस्ट भी जो होती है वो इसका एग्जाम्पल हो सकता है। So these are all the types of the, these are five main types of the waste. अब मैं इसके आगे पांच और वेस्ट के टाइप आपको दिखाता हूँ। ये आपको पांच वेस्ट टाइप दिखाए, अब आप देखो पांच और वेस्ट टाइप। नेक्स्ट होता है इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट। अपना इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट आप नाम समझ ही सकते हो, जो वेस्ट पुराने इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट है, अपने वो ईयरफोन होते हैं सबसे पहले, आजकल वही इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट में निकलता है ईयरफोन्स। आप सबने कम से कम लाइफ में तीन चार तो अपने निकाले ही होंगे ईयरफोन्स। ये सब इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट होता है। देन इसमें एक और आजकल बड़ी नई चीज़ आ रही है, दैट इज़ बैटरीज. पुरानी बैटरीज जो होती हैं वो भी इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट का एक बड़ा, बहुत बड़ा कॉन्स्टिट्यूएंट हो गया है। नेक्स्ट अपने पास में जो वेस्ट है that is construction and demolition waste. इसको हम लोग एक, एक इसके लिए एक, एक कॉमन चीज़ बोलते हैं, C D W, construction and demolition waste इसको बोला जाता है। ये वही बताया था कि जब कोई कंस्ट्रक्शन होता है किसी जगह पर तो जो एडिशनल मटेरियल होता है जो वेस्ट में निकलता है, मान लीजिए टूटे फूटे पत्थर है या फिर जो पुरानी बिल्डिंग है जिसको गिराया जाता है, ओल्ड बिल्डिंग्स जो होती हैं जब उनको गिराया जाता है तो वहाँ से जो वेस्ट निकलता है वो सब भी इसी में ही आ रहा होता है। कंस्ट्रक्शन डेमोलिशन वेस्ट जो होता है, इसमें कंक्रीट रहता है, ब्रिक्स रहते हैं, ये सब चीज़ें इसका पार्ट है। Then next category is agricultural waste. ये जो एग्रीकल्चरल फील्ड से निकलता है, इसमें फर्टिलाइजर हो सकता है, पेस्टिसाइड्स हो सकते हैं, इसमें क्रॉप रेसिड्यू होता है। आपको आजकल सुन रहे हैं कि जो पंजाब हरियाणा के फार्मर्स होते हैं उनका फिर से वो क्रॉप रेसिड्यू बर्न करने लगे, तो वो एग्रीकल्चरल वेस्ट का पार्ट हो सकता है, क्रॉप रेसिड्यू हो गया। एनिमल मैन्योर इसका पार्ट होता है, जो का, काव का गोबर एंड ऑल होता है वो सब इसका पार्ट है। देन है बायोमेडिकल वेस्ट। इसका मतलब है वो चीज़ें जो हॉस्पिटल्स में निकल रही होती हैं, जैसे कि सिरिंजेस हो गई, देन वो जो होता है ना इंजेक्शन के लिए सिरिंजेस होती है उसकी बात हो रही है। देन अपने वो जो बैंडेज होती है जो लगा दिया जाता है हाथ पे हो गया, या फिर किसी और टाइप का जो वेस्ट निकल रहा होता है, ब्लड ब्लड सैंपल कलेक्ट करने के लिए जो चीज़ें ली जाती हैं वो सब हो गया, ये सब इसका पूरा पार्ट हो जाता है मेडिकल का। And lastly there is inert waste. Inert waste का मतलब होता है जो किसी भी चीज़ से रिएक्शन नहीं करता है केमिकली, जिसका कोई रिएक्शन नहीं होने वाला है, वो, वो बस पड़ा रह सकता है किसी भी जगह का। इसका कॉमन एग्जाम्पल हो जाता है सैंड। सैंड इसका एग्जाम्पल हो जाती है, इनर्ट वेस्ट में आ जाता है कि भाई अब जैसे कंस्ट्रक्शन हुआ, कंस्ट्रक्शन के बाद में जो बची हुई एक्स्ट्रा सैंड है वो आ जाती है इनर्ट वेस्ट में। सिमिलरली अगर हम इसका और बात करते हैं तो जो यहाँ से डेमोलिशन से जो वेस्ट होता है, सर्टेन टाइप की जो चीज़ें निकलती हैं यहाँ से जिसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा होता है, ग्रेवल हो गया, छोटे छोटे जो पत्थर यूज़ होते हैं वो सब भी इस कैटेगरी में आ जाता है। So this is all the types of the solid waste. ये सब इतनी टाइप इसलिए बताई है जिससे कि आप जो प्रीलिम्स में अगर क्वेश्चन आ जाए इनमें से किसी भी टाइप, सब टाइप किससे क्या होता है, तो आप इजीली इनको एड्रेस कर पाएंगे। इसीलिए आपको इतनी सारी यहाँ पर टाइप्स बता दी गई। अब चलिए अगली बात पर आ जाते हैं कि ये जो अपने सॉलिड वेस्ट है इनसे प्रॉब्लम्स क्या क्या होती हैं, तो इसको देखते हैं। अब अगेन मैंने क्या करा, जितनी भी प्रॉब्लम हो सकती हैं वो सारी यहाँ पर कैटेगराइज करके आपको दिखा देंगे कितनी हो सकती हैं। ये इसकी मेन मेन कैटेगरीज बना दी हैं, health problem, environmental problem, social problem, economic problem and climate change, ये सारी कैटेगरीज बना दी हैं। अब क्या करेंगे, एक एक करके इन सारी कैटेगरीज को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम लोग आ जाते हैं हेल्थ वाली प्रॉब्लम पर कि हेल्थ क्या है। हेल्थ तो आप समझ ही सकते हो, इजी पॉइंट है। अब जितने भी ये सॉलिड वेस्ट है इन सबसे निकलते हैं हार्मफुल टॉक्सिक सब्सटेंसेस, और ये जो टॉक्सिक सब्सटेंसेस निकलते हैं जिनको हम लोग कॉमनली बोलते हैं पॉल्यूटेंट। तो ये जो हमारे पॉल्यूटेंट होते हैं, ये पॉल्यूटेंट्स वैसे भी हम सबकी हेल्थ तो ख़राब करते ही हैं, है ना। तो हेल्थ ख़राब करते हैं, ये स्ट्रेट फॉरवर्ड है। सबसे ज़्यादा पॉल्यूटेंट तब निकलते हैं जब किसी सॉलिड वेस्ट को इस तरह से बर्न कर दिया जाता है। एक बहुत कॉमन तरीका होता है, आजकल सिटीज़ में तो होना काफ़ी बंद हो गया, लेकिन जो अपने छोटे छोटे टीयर फोर, टीयर फाइव बहुत छोटे छोटे टाउन्स होते हैं, वहाँ पर मैंने अक्सर देखा है, अपने आसाम में ही देखा है कि वहाँ पर क्या होता है, लोग वेस्ट को जला देते हैं। स्पेशली अभी विंटर आएगा तब तो बहुत कॉमन हो जाता है, वो दो डबल बेनिफिट हो जाता है ना, एक तीर से दो शिकार वाली बात, वेस्ट भी गया और विंटर में थोड़ा गर्मी भी, मज़ा भी आ गया। तो वो बहुत कॉमन एक्सरसाइज होती है, अपने गुवाहाटी में तो बहुत कम हो गया ये सब। तो वेस्ट बर्निंग कर दी जाती है। अब ये पॉल्यूटेंट का, पॉल्यूशन का एक बहुत बड़ा सोर्स हो जाता है ये जो बर्निंग कर दी जाती है सॉलिड वेस्ट की। इससे क्या होता है, वो गैसेस निकलती हैं, टॉक्सिक गैसेस वगैरह, वो सब बहुत हार्मफुल होती हैं। पर्टिकुलरली जो रेस्पिरेटरी डिजीजेज होते हैं उनको हो जा रहा होता है। पार्टिकुलेट मैटर भी यहाँ से बहुत निकलता है। तो ये सब चीज़ें अच्छी चीज़ नहीं होती है। पार्टिकुलेट मैटर जो होता है ये क्लाइमेट चेंज पर भी इम्पैक्ट कर रहा होता है, हमारी हेल्थ भी ख़राब करता है, लोगों को कैंसर, लंग कैंसर एंड ये सब करवा सकता है। किस पॉल्यूशन से क्या होता है वो तो हम लोग एक सेपरेट चैप्टर में एनवायरनमेंट में पढ़ते हैं कि किस पर्टिकुलर टाइप के कंटेमिनेंट से क्या बीमारी होती है, वो एक सेपरेट चीज़ है। आज मैं उस डिटेल पे नहीं जा रहा हूँ, वो अपने आप में एक अलग चीज़ है। अच्छा, दूसरी चीज़ देख लेते हैं कि हेल्थ इश्यूज यहाँ पर होते हैं। वेक्टर बॉर्न डिजीजेज होना बहुत कॉमन है सॉलिड वेस्ट से। अभी क्या होता है कि जिस जगह पर सॉलिड वेस्ट पड़ा रहता है, ये पुरानी इस तरह की चीज़ें पड़ी रहती है, ये सब आप जो देख रहे हो ये अपने हाथी गांव की फ़ोटो है। तो उधर क्या होता है कि रेनफॉल होती है जब, तो रेनफॉल होने पे क्या होता है, पानी भरता है। अब जो पानी इस जगह भरता है उस जगह पर जो मस्कीटो होते हैं वो ग्रो करते हैं, as a result dengue, malaria ये सब बीमारियां फैलती हैं। इसी जगह पर आपके रैट्स वैट्स भी ज़्यादा रहते हैं, रैट्स, कॉकरोच ये सब इस जगह रहते हैं, तो वो ग्रो करते हैं, वो बीमारियां फैलाते हैं। बेसिकली ये जो सॉलिड वेस्ट होता है, जिस तरह से जो वेस्ट फेंक दिया जाता है, ये बहुत ज़्यादा बीमारियां फैलाता है, ये बोला जा रहा है वेरियस टाइप की। इसी को बोला जा रहा है वेक्टर बोर्न डिजीजेस, इसको बोला है। इसमें केस स्टडी दी है कि भाई अभी इंडियन सिटीज़ में, गुवाहाटी में भी अपने न्यूज़ आई थी कि डेंगू फैल रहा है। इसके पहले अगर नॉर्थ इंडिया की बात करिए, अभी जस्ट दो हफ्ते पहले की बात है, अभी भी है, तो डेंगू फैलने के पीछे बोला जा रहा था कि वो जब towards the end of the monsoon थोड़ी अनसीजनल रेन हुई तो ये जो कूड़ा वूड़ा पड़ा रहता है इन सब में जाके पानी भर जाता है, उसकी वजह से जो वो होते हैं मस्कीटो होते हैं वो ज़्यादा ग्रो करने लग जाते हैं। तो बोला गया कि भाई इसकी वजह से मस डेंगू ज़्यादा फैलने लग गया था। सो, कहने का मतलब है कि हेल्थ इश्यूज़ यहाँ पर हो रहे होते हैं due to this solid waste. अगली हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट टाइप की problem, that is environmental issues. देखिए सॉलिड वेस्ट से जो पॉल्यूशन निकलता है वो तो हमारे एनवायरनमेंट को इफेक्ट करता ही है। जैसे कि जो भी हमारी वाटर बॉडीज़ होती हैं, वाटर बॉडीज़ के किनारे अगर सॉलिड वेस्ट फेंक दिया गया, एग्जाम्पल ले लेते हैं दीपोर बील का। दीपोर बील के किनारे बहुत सारा सॉलिड वेस्ट डंप रहता है। अब वो जो सॉलिड वेस्ट है उससे क्या होता है, पॉल्यूटेंट्स निकलते हैं। अब मान लो इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट है, उससे हार्मफुल मेटल्स निकलते हैं, मरकरी, कैडमियम, लेड, ये सब इफेक्ट करता है। वो धीरे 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 वाटर बॉडी में जाके मिलता है। वाटर बॉडी में मिलता है तो वहाँ की जो बर्ड, वहाँ की जो फिशेज़ होती हैं उनको इफेक्ट होता है, उन्हीं फिशेज़ को खाती हैं बर्ड्स, उनको इफेक्ट हो रहा होता है, सब पर इफेक्ट यहाँ पर कंटिन्यूसली स्प्रेड कर रहा होता है, फैल रहा होता है। तो कहने का मतलब है कि वाटर पोल्यूशन तो सीधे स्ट्रेट फॉरवर्ड होता ही है। और भी देखिए एक और इफेक्ट होता है बड़ा इसमें यूजफुल, एक एक सिग्निफिकेंट होता है एनवायरमेंटल इश्यूज में, that is the leachate contamination contamination. इसको बोलते हैं लीचेट कंटेमिनेशन। ये लीचेट क्या होता है कि जैसे अगर किसी जगह पर ये वेस्ट है, ये सॉलिड वेस्ट है, तो सॉलिड वेस्ट से क्या होता है, बहुत सारे जो इनके पॉल्यूशन पॉल्यूटेंट्स होते हैं ये टॉक्सिक लिक्विड जैसा बनाते हैं, है ना, बहुत जहरीला टॉक्सिक लिक्विड बनाते हैं जो धीरे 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 यहाँ से एंटर करता रहता है और अंडरग्राउंड वाटर में एंटर कर जाता है। ये अंडरग्राउंड वाटर में चला जाएगा, यहाँ पर जा कर के जो सॉइल है उसमें मिक्स हो जाएगा। तो इससे क्या होता है, अंडरग्राउंड वाटर भी कंटेमिनेट हो जाता है और सॉइल भी कंटेमिनेट हो जाता है। अब ऐसे सॉइल में आप कुछ भी ग्रो करोगे तो वो चीज़ें भी कंटेमिनेट होती हैं। इसको बोलते हैं लीचेट कंटेमिनेशन, इसको बोला जाता है। एनवायरनमेंट के आंसर्स में ये चीज़ इंपॉर्टेंट होती है कि आप टेक्निकल टर्म्स लिखिए। यहाँ पर जैसे अगर आप आप जो दिस जो जो भी आप पढ़ते हो एनवायरनमेंट की क्लासेस में, वहाँ पर आपको ज़रूरी होता है कि जो बेसिक टर्म्स होते हैं, जो टेक्निकल टर्म्स है पहले दो तीन क्लास वो लिखो। जैसे जब आप इसकी बात करोगे तो यहाँ पर आप चाहो तो आप लिख लो बायोमैग्निफिकेशन, इसके बारे में आपको लिख देना चाहिए कि यहाँ पर बायोमैग्निफिकेशन है या फिर बायो एक्यूमुलेशन हो सकती है, स्पेशली अगर हैवी मेटल्स यहाँ पर रिलीज हुए तो वो हो सकती है, या फिर ऐसे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं जो डिकम्पोज नहीं होते हैं तो उनसे हो सकती है। तो ये टर्म्स लिखने से आपको हमेशा ही ज़्यादा नंबर मिलते हैं। तो आप लिखो इकोसिस्टम कैसे इफेक्ट होता है, ये ये छोटे छोटे जो कीवर्ड्स हैं ना वो आपको एनवायरनमेंट में नंबर दिलाते हैं। अदरवाइज बहुत जेनेरिक हो जाती हैं बातें, नॉर्मल बात हो जाती है, लेकिन अगर आप अच्छे टर्म्स यूज़ करोगे तो आपको नंबर भी अच्छे मिलेंगे इन सब चीज़ों में। अच्छा, अगली बात कर लेते, इसीलिए मैंने आपको लीचेट कंटेमिनेशन एंड बायोमैग्निफिकेशन और ये सब टर्म्स दे रहा हूँ। अगली बात करते हैं कि एयर पोल्यूशन जो होता है इसी सॉलिड वेस्ट से। अभी क्या होता है कि जिस जगह पर सॉलिड वेस्ट होता है उस जगह पर तो उठा करके वेस्ट को डंप कर दिया जाता है। ये जो डंपिंग होती है इसको बोलते हैं लैंडफिल। इसमें कुछ नहीं, ऐसे लिया गया, उठा के वेस्ट को डंप कर दिया जाता है एक जगह पर। जनरली इसमें वेस्ट का बड़ा सा माउंटेन बन जाता है पूरा वेस्ट का, इनको बोलते हैं लैंडफिल, डंपिंग साइट्स हैं। ये जो डंपिंग साइट है यहाँ से बहुत सारी गैसेस भी रिलीज हो रही होती हैं, पॉल्यूटिंग गैसेस। इसमें यहाँ से जो कार्बन डाइऑक्साइड तो निकल ही रही होती है और बाकी गैसेस भी निकलती हैं जो कि ग्रीन हाउस गैस एमिशंस में कंट्रीब्यूट कर रही होती हैं, ग्लोबल वार्मिंग करा रही हैं। तो ये सब भी चीज़ें यहाँ पर हो रही होती हैं, लैंडफिल गैसेस जो होती हैं ये यहाँ से रिलीज़ हो रही होती है। नेक्स्ट बात पर हम लोग आ जाते हैं कि नेक्स्ट इसका क्या इश्यूज़ यहाँ पर हो रहे हैं, इसको देखिएगा। इकोनॉमिक इम्पैक्ट जो होता है, अब देखिए ये टूरिस्ट डेस्टिनेशंस जो होते हैं, यहाँ पर अक्सर देखा जाता है कि उठा करके जो सी बीच होता है उसमें यहाँ पर वेस्ट को डंप कर दिया जाता है, तो उससे जो टूरिस्ट प्लेसेस है वो इफेक्ट होती हैं। मोर ओवर जो अर्बन एरियाज होते हैं, सिटीज़ जैसे अपनी होती है, तो सिटी में जो ड्रेन्स होते हैं, जो नाले होते हैं, इन नालों में जब आप ये जो वेस्ट होता है ये पहुंच जाता है, जब हैवी रेनफॉल होती है तो ड्रेन्स क्या होते हैं, चोक हो जाते हैं। इसकी वजह से चोकिंग हो गई ड्रेन की, और अगर ड्रेन चोक हो जाता है तो हमें अर्बन फ्लड देखने को मिलती है, जैसा अपने गुवाहाटी में अपने को कॉमनली मिलती है। तो अर्बन फ्लड्स हो सकती हैं because इस जगह पर चोकिंग हुई जा रही है ड्रेन की, ये वाली बात बोली जा रही है। साथ ही साथ आप देखो कि ये जो अपने जो प्रीवियस स्लाइड में मैंने आपको दिखाया था लैंडफिल्स जो होते हैं, ये लैंडफिल्स जो होते हैं ये जो अर्बन एरिया है उसकी लैंड का वेस्टेज हो रहा है। अब भाई अर्बन एरिया की लैंड तो वैसे ही कम होती है, कोई बहुत ज़्यादा लैंड तो है नहीं। अब उस लैंड में हम लोग क्या कर देते हैं, उठा के वेस्ट डंप कर देंगे तो लैंड तो ख़राब ही होएगी। यही बात बोली जा रही है कि लैंडफिल्स जो हैं वो वैल्यूएबल लैंड को ऑक्यूपाई कर देते हैं, इसलिए अच्छा यूज़ नहीं हो पा रहा है लैंड का।
ये बात बोली जा रही है। So all these are the reasons, all these are the reasons जिसकी वजह से हम ऑब्जर्व कर रहे हैं कि भाई इकोनॉमिक इम्पैक्ट हो रहे हैं। यहाँ पर अगेन एक केस स्टडी दे दी है कि गोवा में क्या हो रहा है, क्लॉग ड्रेन्स वाली बात यहाँ पर भी बताई है। अगला आ जाते हैं सोशल इम्पैक्ट पर कि सोसाइटी को कैसे इम्पैक्ट पड़ रहा है। अब सोशल इम्पैक्ट में देखिए आप सबसे बिल्कुल आपको जो जो कॉमन चीज़ जिसको हमें देखनी चाहिए वो है वेस्ट पिकर्स। दैट मीन्स वो लोग जो कि वेस्ट को पिक करने का काम करते हैं। आप देखिए यहाँ पर वेस्ट पिकर्स जो होते हैं, वैसे तो ये फॉरेन की फ़ोटो उठाई है, अपने इंडिया के वेस्ट पिकर्स इतने तो वेल ड्रेस्ड नहीं होते हैं, फॉरेन की फ़ोटो मैंने उठा ली है, लेकिन आपको पता है कि वेस्ट पिकर्स आप सभी ने देखे हैं, अपने गुवाहाटी में देखे हैं, आसाम में देखे हैं, कैसे होते हैं, क्या वो लोग कैसे कर रहे होते हैं, कैसी उनकी लाइफ होती है, आप सबने देखा होगा। कुछ लोग शायद उसको बहुत क्लोजली भी जानते होंगे चीज़ें कैसी हैं, कुछ चीज़ें आपने फील करी होगी। सबसे पहली बात कि जो वेस्ट पिकर्स होते हैं उनके पास में जनरली कोई प्रोटेक्टिव गियर कुछ भी नहीं होते हैं, कोई उनके पास में प्रोटेक्शन नहीं है, बस ऐसे उसी हाथ से उठा रहे होते हैं, कैसे मैनेज कर रहे होते हैं। इसकी वजह से क्या होता है, कुछ केमिकल्स, डेंजरस केमिकल्स होते हैं, शार्प ऑब्जेक्ट्स होती हैं, मेडिकल वेस्ट है, ई वेस्ट है, और सबको ऐसे ही टच करके कर रहे होते हैं। उनको बहुत जल्दी कैंसर का खतरा या बाकी बीमारियां जो हैं वो सब होना बहुत कॉमन हो जाता है, बहुत जल्दी बीमार पड़ते हैं। क्यों? क्योंकि इतना हार्मफुल टॉक्सिक वेस्ट उनके बहुत टॉक एक्सपोज हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा पास आ रहे हैं उन सब चीज़ों के वो, तो ये प्रॉब्लम होती है। मोर ओवर ऐसी ये जो वेस्ट पिकर्स होते हैं उनकी अर्निंग भी लो हो रही होती है एंड एक्सप्लॉयटेशन भी होता है, है ना। उनके पास में ज़्यादा स्कोप तो होता नहीं है। अर्निंग का उनका मेन तरीका होता है कि अगर कोई पर्टिकुलर टाइप के वेस्ट, जो जो वेस्ट की चीज़ है उसकी अगर डिमांड बढ़ गई, मान लीजिए इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट उन्होंने उठाते हैं, अब इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट में कुछ चीज़ें होती हैं जिनकी डिमांड ज़्यादा हो रही है, तो उस टाइम पर वो थोड़े ज़्यादा दाम पर उसको बेच देते हैं, या फिर आयरन वायरन या कुछ भी ऐसा। तो बहुत ज़्यादा मार्जिन नहीं है, पैसा नहीं है, लेकिन काम बहुत होता है, दिन रात की मेहनत हो रही है। अच्छा, सबसे बड़ी प्रॉब्लम है उनके अगेंस्ट जो डिस्क्रिमिनेशन होता है, उनको जो स्टिग्मेटाइज कर दिया जाता है। जनरली क्या होता है कि वेस्ट पिकर्स जो होते हैं उनसे थोड़ा सा दूर रहते हैं लोग, है ना, एक टाइप से अनटचेबल जैसा उनको ट्रीट कर दिया जाता है कि भाई उनसे थोड़ा सा दूर रहना है। उसके पीछे क्या सबसे बड़ा रीज़न है कि उनको माना जाता है कि उतनी साफ सफाई से नहीं रह रहे हैं उतना, क्योंकि जिस जगह वो काम कर रहे हैं वो काम करने वाली जगह भी कोई बहुत साफ नहीं है। ये बात बोली जा रही है, सोशल इम्पैक्ट है ये सॉलिड वेस्ट का, जो वेस्ट पिकर्स पे इम्पैक्ट हो रहा है। एक और चीज़ देखिए, जनरली जो लैंडफिल स्लाइड साइट्स होती हैं जहाँ पर डंपिंग करी जा रही है वो कौन सी जगह होती है? वो ऐसी जगह होती है जहाँ पर जनरली किसी भी सिटी के जो गरीब लोग होते हैं, पुअर एरिया लोकेलिटीज़ हैं उस जगह पर वो बनता है। आप देखोगे जहाँ पर रिच लोग हो रहे हैं वहाँ पर जनरली कोई बहुत बड़ी डंपिंग साइट नहीं आएगी, या तो ऐसी जगह आएगी जहाँ कोई नहीं रह रहा है, या तो ऐसी जगह आएगी जहाँ पर रिलेटिवली पुअर हाउस होल्ड्स है वो है, उस जगह डंप करा दिया जाता है। तो ये बात बोली जा रही है कि ये सोशल इम्पैक्ट है, जो मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटीज़ हैं, जो स्लम्स के पास में है, उस जगह पर डंपिंग करी जाती है। इसमें धारावी का एग्जाम्पल दिया है, मुंबई की जगह है, उसका एग्जाम्पल दिया है कि उसके पास में आप देखिए कि किस तरह से डंपिंग होती है वेस्ट की। ये है सोशल इम्पैक्ट। अब हम आ जाते हैं नेक्स्ट टाइप के इम्पैक्ट पर, and that is the climate change implication. Climate change में कैसे जो कंट्रीब्यूशन कंट्रीब्यूट कर रहा है वेस्ट, सॉलिड वेस्ट, उसको ज़रा समझने जा रहे हैं, वो क्या कंट्रीब्यूशन करता है उधर। क्लाइमेट चेंज में ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन तो करवा ही रहा है सॉलिड वेस्ट, ये हमने पहले भी बोला है कि मीथेन हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड है, वो है। बट अगर आप ध्यान से सोचो, जब ये सॉलिड वेस्ट डेली बाहर पड़ा रहता है लैंडफिल में, डेली सनलाइट इसमें पड़ती है, गर्म होता है, ठंडा होता है, रेनफॉल होती है, फिर रेनफॉल जो है पानी वेपराइज करता है, धीरे धीरे इस सॉलिड वेस्ट से not only methane and carbon dioxide but but other type of gases, polluting gases which can contribute to the global warming, वो भी रिलीज होती हैं। ऐसी गैसेस जो कि ग्लोबल वार्मिंग करवाती हैं। एग्जाम्पल के लिए आपको अगर यहाँ पर देखेंगे हम लोग, सो बोला जा रहा है कि मीथेन तो है ही है, मीथेन तो है ही है, बट यहाँ पर अदर गैसेस जैसे कि दिस क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स, CFCs यहाँ से रिलीज हो सकती हैं, पॉलीसाइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स PAH ये रिलीज कर सकते हैं, और ये ग्लोबल वार्मिंग भी कराते हैं as well as ozone depletion भी करा रहे होते हैं। दोनों चीज़ें यहाँ पर ये करा रहे होते हैं। ये तब भी रिलीज होते हैं जब आप बर्निंग हो जाती है वेस्ट की, ये भी बोला जा रहा है। सिमिलरली यहाँ से ब्लैक कार्बन रिलीज हो रहा होता है, ये पर्टिकुलरली बर्निंग से होता है, और ये जो रिलीज हो रहा होता है ये क्लाइमेट चेंज कराता है। ब्लैक कार्बन जो होता है वो जिस जगह पर जाके बैठेगा, ब्लैक कार्बन मतलब है अनबर्न्ट कार्बन। आप जो ऑब्जर्व करते हो कि जब किसी चीज़ की बर्निंग होती है तो जो स्मोक निकलती है ना, स्मोक क्यों स्मोक ब्लैक होती है? बिकॉज उसमें अनबर्न्ट कार्बन होता है, ब्लैक कार्बन। ये अभी ये ब्लैक कार्बन अनबर्न्ट जो कार्बन सूट भी जिसको बोलते हैं हम लोग, जिस जगह पर जाके ये बैठेगा ये उस सरफेस को डार्क कर देता है। अगर वो सरफेस डार्क हो जाता है तो उसका एल्बिडो डिक्रीज हो जाता है, दैट मीन्स वो ज़्यादा गर्म होता है। यही बात बोली जा रही है कि ब्लैक कार्बन का जो रिलीज होता है वो ग्लोबल वार्मिंग कराता है, रीजनल लेवल की क्लाइमेट चेंज कराता है। मॉनसून के पैटर्न तक को लिंक करा गया है कि शायद वो मॉनसून का पैटर्न तक चेंज कर सकता है, ये बात बोली जा रही है।
नेक्स्ट है लैंड, ये जो लैंड ऑक्यूपेशन होता है, लैंडफिल्स जो करी जाते हैं, जिस जगह पर वेस्ट डंपिंग करी जा रही है उस जगह पर एसेंशियली जो लैंड है उसका मिसयूज हो रहा है। अब लैंड का क्या यूज़ मेन होता है? फॉरेस्ट है सबसे एक बड़ा यूज़ होता है। बट अगर फॉरेस्ट वाली ज़मीन पर आप कर दोगे लैंड वेस्ट डंपिंग करोगे तो फॉरेस्ट के लिए तो एरिया ख़त्म हो गया ना, फॉरेस्ट के लिए तो एरिया ख़त्म हो गया। भाई एग्रीकल्चर की लैंड पे आप वेस्ट नहीं डंप करोगे, रीज़न इस कोई अपनी लैंड थोड़ी ना देगा वेस्ट डंपिंग के लिए। फॉरेस्ट की लैंड बचती है उसी पे कर दिया जाता है। अब फॉरेस्ट की लैंड उसके लिए कम पड़ जा रही होती है। तो ये बात बोली जा रही है कि इस तरह से भी क्लाइमेट चेंज को इफेक्ट कर रहा है, क्लाइमेट चेंज इंक्रीज कर रहा है। क्या आप चार मेन बातें बोलेंगे? देखिए रिलेशन थोड़ा लंबा बना है इस केस में। पहला बोला गया कि जो बर्निंग होती है उससे तो हार्मफुल गैसेस रिलीज होती हैं ये सब, और साथ ही साथ जो वेस्ट पड़ा रहता है उससे रिलीज होती हैं, जिससे क्लाइमेट चेंज होता है। दूसरा, मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड तो रिलीज होती है जिनसे क्लाइमेट चेंज है। तीसरा, जब बर्निंग होती है तो उससे ब्लैक कार्बन रिलीज होता है, वो भी क्लाइमेट चेंज कराता है। और चौथा, ये जो डंपिंग करी जाती है वेस्ट की, जिस ज़मीन पे करी जाती है वो ज़मीन फॉरेस्ट की ज़मीन होती है, और अगर फॉरेस्ट की ज़मीन में डंपिंग करी जा रही है तो फॉरेस्ट कम हो रहा है। ये चार रिलेशन बनाए गए। मैंने बोला ना कि जब मैंने इस चीज़ को हर तरीके से एनालाइज कर डाला है, मतलब यहाँ पर क्लाइमेट सॉलिड वेस्ट के मैंने 20 से ज़्यादा आपको पॉइंट दे दिए हैं। इन 20 में अगर आपसे आंसर में आया आपने 6 भी लिख दिए ना तो आपको तो नंबर मिल जाएंगे पूरे। 6 लिख दो, 7 लिख दो, मैंने 20 पॉइंट दे दिए हैं। इसके बियॉन्ड सॉलिड वेस्ट का कुछ नहीं इंपैक्ट हो सकता, सब कुछ दे डाला कि आप सारी चीज़ें यहाँ पर लिख दी। अगली बात कर देते हैं कि अब वेस्ट की प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करा जाए। अब इस पर आ जाते हैं कि वेस्ट की प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करें। अब सुनिएगा मेरी बात। देखिए, गवर्नमेंट ने इस सॉलिड वेस्ट की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए बहुत सारे रूल्स बनाए हैं। मैंने यहाँ पर सारे रूल्स दे दिए हैं जितने होते हैं, बस एक हजार्डस एंड ट्रांस बाउंड्री वाले को नहीं दिया, बाकी सारे दे डाले। Reason was because it was becoming very long, तो मेरे पास अब जगह नहीं बची थी, तो मैंने इसलिए उसको अभी के लिए रोक दिया। आगे के किसी लेक्चर में कभी उसको और कवर करेंगे। तो मैंने बहुत सारे रूल्स बनते हैं। अब होता क्या है कि अगर आप उसको ऐसे याद करोगे ना कि प्लास्टिक के लिए क्या रूल है, ई वेस्ट के लिए क्या रूल है, कंस्ट्रक्शन एंड डेमोलिशन वेस्ट के लिए क्या रूल है, देन सॉलिड वेस्ट जो जो म्यूनिसिपल सॉलिड वेस्ट है उसके लिए क्या रूल है, हर किसी में आपको अलग अलग रूल मिलेंगे। It becomes too much of a problem. हर किसी का थोड़ी ना याद करेंगे कि सॉलिड वेस्ट इसका क्या है, प्लास्टिक का क्या है, ई वेस्ट का क्या है, इसका क्या है। हर किसी का याद करेंगे तो बहुत रूल्स बन जाते हैं ना, it becomes difficult to remember. तो उसकी ट्रिक ये होती है कि कभी भी हम लोग अलग अलग जाके सबके पहले याद नहीं करते हैं। हम लोग क्या करते हैं, जो बेसिक रूल्स होते हैं सॉलिड वेस्ट को मैनेज करने के, जो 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 फंडामेंटल्स हैं, पहले उसको कर लेते हैं। एक बार अगर आपको फंडामेंटल्स पता हो गए ना, आप देखोगे वही फंडामेंटल सारे रूल्स में अप्लाई होते हैं। मैं दिखाता हूँ, समझिएगा। फंडामेंटल क्या है सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट का। सबसे पहला फंडामेंटल होता है वेस्ट हायरार्की।
वेस्ट के केस में सबसे जरूरी चीज होती है वेस्ट को प्रिवेंट करना, वेस्ट होने ही मत दो। प्रिवेंशन सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, वेस्ट होने ही मत दो। अगर प्रिवेंशन नहीं हो पा रहा है तो अगली चीज है रिडक्शन, वेस्ट कम करो। अगर रिडक्शन भी के बाद में अगली चीज होती है रीयूज, जो भी वेस्ट की चीज है उसको किसी तरीके से रीयूज करने की कोशिश करो। अगर वो भी उसके बाद में अगली चीज है रिसाइकल। रिसाइकल और रीयूज अंतर है। रिसाइकल का, रीयूज का मतलब है उसी चीज को फिर से यूज कर दिया, और रिसाइकल का मतलब है उसको चेंज करके कुछ और बना के यूज करा। और रिसाइकल के बाद में अगली चीज होती है रिकवरी। रिकवरी का मतलब है उस चीज से एनर्जी किसी तरीके से निकाली, कुछ और उसमें से निकाल लिया, जनरली एनर्जी निकाली जाती है, उसको यूज करा। And the end option is disposal. Waste के केस में हमेशा यही हायरार्की फॉलो होती है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है कि वेस्ट को प्रोड्यूस ही मत होने करो, प्रिवेंट करो, होने ही मत दो। गवर्नमेंट कोई भी स्ट्रैटेजी बनाती है, कोई भी स्ट्रैटेजी रूल्स बनेंगे, सबसे इंपॉर्टेंट बात उसमें लिखी जाती है कि वेस्ट को प्रिवेंशन करना है, होने ही नहीं देना है, पहली बात। प्रिवेंशन के बाद में अगली चीज बोली जाती है कि भाई नेक्स्ट इज रिडक्शन, वेस्ट कम करो। उसके बाद में है कि वेस्ट का रीयूज करो, उसी चीज को फिर से करो। उसके बाद में बोला जाता है कि रिसाइकल करो। रिसाइकल के बाद में बोला जाता है रिकवरी करो, एनर्जी निकालो। और लास्ट चीज है डिस्पोजल, मतलब डिस्पोज करना एंड ऑप्शन है। किसी ना किसी तरीके से उस चीज का यूज करते रहो। पहली बात तो प्रोड्यूस ही मत करो वेस्ट, प्रिवेंट कर दो। उसके बाद है किसी ना और किसी तरीके से आप करो कि आपको एंड तक आते आते डिस्पोज करना एंड ऑप्शन रखा जाए। गवर्नमेंट के जितने भी रूल्स हैं सब में यही हायरार्की फॉलो होती है। इस चीज को बोलते हैं वेस्ट हायरार्की। मैं दिखाऊंगा ये कैसे इंप्लीमेंट होती है, मैं आपको दिखा दूंगा कि ये कैसे। इनफैक्ट आप इसको किसी भी अपने कोई भी वेस्ट का आंसर उसमें आप अगर आप ये बात लिखोगे ना that follow the waste hierarchy, आप ये बना दोगे तो भी आपको नंबर मिल जाएंगे। ये क्लियर वेस्ट हायरार्की होती है। अगली बात बोली जा रही है polluter pays principle, straight forward rule है। जिसने पॉल्यूशन करा, जिसने वेस्ट को जनरेट करा, वही उसके लिए पे करेगा। जो जिसने पॉल्यूट करा वही पे करता है। थर्ड बोला जा रहा है एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी। इसका मतलब है कि इनिशियली जिसने उस आइटम को प्रोड्यूस करा, जिससे बाद में बनता है वेस्ट, उसकी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी है उस वेस्ट को कलेक्ट करके प्रोसेस करा के डिस्पोज कराना, ये उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी। एग्जाम्पल के लिए अगर लैपटॉप्स होते हैं, लैपटॉप्स या मोबाइल फ़ोन्स हैं, मान लीजिए किसी कंपनी ने बनाया, सैमसंग ने मोबाइल फ़ोन बनाया, अब उसका मोबाइल फ़ोन पाँच साल यूज़ होगा, पाँच साल के बाद में ख़राब हो जाएगा, तब वो इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट बन जाएगा। तो ये सैमसंग की रिस्पॉन्सिबिलिटी बोली गई है कि भाई देखो आप प्रोड्यूसर हो, पाँच साल बाद आप ही का मोबाइल फ़ोन बनेगा इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट, तो ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप उस वेस्ट को प्रॉपरली रिसाइकल कराओ, रिकवर कराओ, डिस्पोज कराओ, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है।
इसको बोलते हैं extended producer liable responsibility. Manufacturers की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आप करो सारी चीज़ें। सोर्स सेग्रीगेशन, सोर्स सेग्रीगेशन का मतलब है जिस जगह पर वेस्ट जनरेट होता है उसी जगह पर उसको सेग्रीगेट कर दिया जाना चाहिए, उसी जगह पर उसको अलग अलग टाइप्स में डिवाइड कर दिया जाना चाहिए। इससे फ़ायदा ये रहता है कि जो प्रोसेसिंग होती है वेस्ट की वो ज़्यादा अच्छी हो पा रही होती है। नेक्स्ट चीज़ देखिएगा, resource recovery and circular economy. Resource recovery का मतलब होता है कि जितनी जो भी वेस्ट है उससे जितना हो सके उतनी एनर्जी को रिकवर करो, ये बात मैंने आपको बताई थी। एंड सर्कुलर इकोनॉमी कि आपकी इकोनॉमी ऐसी होनी चाहिए कि आप उस वेस्ट की पूरी लाइफ साइकिल को कंटिन्यूसली यूज़ करते रहो। इसमें बोला जा रहा है कि आप इस तरह से अपनी पूरी इकोनॉमी को डिज़ाइन करें कि वेस्ट जो है वो कंटिन्यूसली यूज़ होता रहे, नई चीज़ें आपको ना यूज़ करनी पड़े। इसकी स्ट्रैटेजीज होती हैं, जैसे कि बायोमेथेनेशन यहाँ लिखिए, आगे हम लोग कुछ और देखेंगे। अगली बात करी जा रही है zero waste approach and the scientific waste management. Zero waste approach आप समझ सकते हैं, ये वो अप्रोच जिसमें वेस्ट जनरेट ही ना हो, जिसमें जनरेट ही नहीं हो वेस्ट ना। नेक्स्ट बोला जा रहा है डिसेंट्रलाइजेशन, लोकलाइज्ड वेस्ट मैनेजमेंट। यहाँ पर मतलब होता है कि जो वेस्ट का मैनेजमेंट है वो हमेशा सबसे छोटे लेवल पर, से म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन लेवल पर, पंचायत लेवल पर, इस जगह पर होना चाहिए। That is the meaning of decentralisation, localised waste waste management. Then दो तीन और भी बातें, integration of informal sector. Informal sector का मतलब होता है जो वेस्ट पिकर्स होते हैं उनको फॉर्मलाइज करना, गवर्नमेंट की सारी स्ट्रैटेजीज में। अभी बताया था वेस्ट पिकर्स की हालत बहुत ख़राब होती है, तो जब उनको फॉर्मल एम्प्लॉयमेंट मिलेगा अच्छा, जैसे अभी क्या है इनफॉर्मल है, इनफॉर्मल का मतलब कभी भी आए कभी भी नौकरी से निकाल दिया, उनको कोई प्रोटेक्शन नहीं मिलती है उनके एम्प्लॉयर से, कोई उनको पेंशन नहीं, कुछ भी नहीं, वो है इनफॉर्मल। लेकिन अगर फॉर्मलाइज में कर दिया जाता है तो फिर आपको सोशल सिक्योरिटी मिल जाती है, पेंशन मिल जाता है, हेल्थ बेनिफिट्स मिल जा रहे होते हैं, आपको फिक्स्ड एक मंथली सैलरी आपकी मिलती है जो आपके अकाउंट में आती आती, फॉर्मलाइजेशन है। इसको बोला जाता है कि इनफॉर्मल सेक्टर जो है ये वेस्ट पिकर्स का, उसको इंटीग्रेट करो, फॉर्मलाइज करो। Public participation and awareness and last is protection of ecosystem. ये स्ट्रेट फॉरवर्ड चीज़ें। अब मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए कैसे चीज़ें यूज़ हो रही हैं। पहला आपको दिखाया solid waste management rules. Solid waste management rules government ने 2016 में रिलीज़ करे थे। इसमें पहली बात बोली गई कि ये रूल्स एप्लीकेबल होंगे municipal corporation, urban urban areas, industrial townships, airports. Basically जो जो वेस्ट को एक्चुअली प्रोड्यूस करते हैं, से एयरपोर्ट, रेलवे स्टेशन या फिर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन या सोसाइटीज़ जो होती हैं, जैसे कि जो अपने फ्लैट फ्लैट वाली सोसाइटी होती हैं, होती है ना कम्युनिटी जो अपने सिटीज़ में है होती हैं, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कि आप ही जा करके वेस्ट को आप प्रॉपर तरीके से मैनेज करो, कलेक्ट करो, सेग्रीगेट करो, प्रोसेसिंग के लिए दो। तो देखिए अगर आप ध्यान से देखो पॉल्यूटर पेस प्रिंसिपल यहाँ पर लगा दिया गया, जिसने करा उसी की रिस्पॉन्सिबिलिटी कर दी गई। यही चीज़ बोली जा रही है कि ये प्रिंसिपल यहाँ पर अप्लाई होने लग जाते हैं, जो फंडामेंटल है वो यहाँ अप्लाई है। नेक्स्ट बोला गया सोर्स सेग्रीगेशन, तो ये आपको बताया ही कि सेग्रीगेशन तो गवर्नमेंट का एक बेसिक प्रिंसिपल है कि सोर्स को सेग्रीगेट करो at the point of generation, जहां जनरेट हुआ है उधर ही सोर्स को, उस वेस्ट को अलग अलग कर दो। सॉरी सोर्स मतलब वेस्ट को अलग अलग कर दो, कौन से टाइप का, बायोडिग्रेडेबल, डिग्रेडेबल या फिर हजार्डस, जिस भी टाइप का हो इसको कर दो, अलग करो। नेक्स्ट है जो वेस्ट जनरेटर्स हैं उन्हीं की रिस्पॉन्सिबिलिटी कर दी गई, इंडिविजुअल एंड एंटिटीज ये खुद ही सेग्रीगेट करें और इसी को ही वेस्ट कलेक्टर को दें। नेक्स्ट है इम्प्रॉपर डिस्पोजल जो है उसको प्रोहिबिशन कर दिया गया कि भाई किसी भी तरीके का जो इम्प्रॉपर डिस्पोजेबल है वो नहीं होना चाहिए। अगेन ये पॉल्यूटर पेस प्रिंसिपल है, अगर कोई बर्निंग करता है, बरिंग करता है वेस्ट की, तो ये उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है और उससे होने वाले डैमेज के लिए भी वही रिस्पॉन्सिबल है। लास्टली इनफॉर्मल सेक्टर का इंटीग्रेशन, ये मैंने आपको अभी बताया ये क्या होता है, है ना। वेस्ट पिकर्स जो हैं उनको इंक्लूड करना है फॉर्मल इकोनॉमी में। अब देखिए सीधे सीधे ये रूल्स अप्लाई हो गए। सिमिलरली अगली चीज़ अगर मैं आपको दिखाऊं, प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स जो होते हैं, इसमें भी आप देखोगे यहाँ पर सब कुछ यही लग रहा है। इसमें एक चीज़ जैसे बोली जाती है प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स में, extended producer liability, extended producer responsibility, जो प्रोड्यूस कर रहा है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। कौन इसके लिए करेगा, तो जितने भी प्लास्टिक वेस्ट जनरेटर्स हैं। पिछले वाले में भी यही था, municipal corporation, townships, airports, railway station, जो जनरेट कर रहा है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कर दी गई। यहाँ पर भी जितने प्लास्टिक वेस्ट जनरेटर हैं उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है प्लास्टिक वेस्ट को मैनेज करना। मिनिमाइज करो वेस्ट को, सेग्रीगेट करो सोर्स पर और हैंड इट ओवर करो फॉर रिसाइकलिंग। इस इस रूल्स में एक और अच्छा क्लॉज होता है, that is phasing out of non recyclable plastics. वो प्लास्टिक जो रिसाइकल नहीं हो सकते, इनको बोलते हैं M L P, multi layered plastics इनको बोला जाता है। एग्जाम्पल आप देखिए मल्टी लेयर्ड प्लास्टिक्स का, वैसे प्लास्टिक की चीज़ें जिसमें एक से ज़्यादा प्लास्टिक की लेयर है उसको उसको रिसाइकल नहीं करा जा पाता है, क्योंकि प्रॉब्लम हो जाती है कि हर प्लास्टिक अलग तरीके से रिसाइकल होती है। ऑब्जर्व करिएगा, मैं आपको दिखाता हूँ मल्टी लेयर्ड प्लास्टिक्स। इसका बेस्ट एग्जाम्पल होता है या जो आपके टेट्रा पैक्स आते हैं, डब्बा, दूध का डब्बा जो आता है, इसमें क्या होता है अलग अलग लेयर होती है, एक लेयर, दो लेयर, तीन लेयर होती है। अब हर चीज़ अलग अलग तरीके से रिसाइकल होगी और एक बार में मर्ज हो जाता है तो रिसाइकल नहीं हो पाता है। तो ये बोला जा रहा है कि मल्टी लेयर्ड प्लास्टिक्स जो है इसको फेज आउट करना है।
लास्टली है रीयूज़ ऑफ प्लास्टिक पैकेजिंग, जो प्लास्टिक की पैकेजिंग है उसका जितना हो सके उतना रीयूज़ करना है। तो ये आपको इसके रूल्स बताएगा। अब आप देखिए, जैसा मैंने बोला था टाइम थोड़ा सा कम आज पड़ रहा है, मैंने इसके बाद में और भी सारे रूल्स दे दिए हैं, जितने भी और रूल्स होते हैं ये सब आपको दे दिए हैं, बायोमेडिकल, ई वेस्ट, ये सब दे दिए हैं। एक बार आप इसको देख लीजिएगा। अगर किसी का कंस्ट्रक्शन एंड डेमोलिशन वेस्ट ये सब भी दे दिया, अगर किसी का कोई डाउट आता है तो आप यहाँ पर बताइएगा। वे फॉरवर्ड भी मैंने दिया हुआ है कि भाई क्या क्या चीज़ें करनी चाहिए, कैसा होना चाहिए। अगेन एक बार देख लीजिएगा, कुछ डाउट आने पर आप जो यूट्यूब का कमेंट सेक्शन है वहाँ पर कमेंट अपना करिएगा। इसको मैं कल के सेशन में एक बार एड्रेस कर दूंगा क्या बोला गया। कुछ भी डाउट आने पे आप इसको पूछ सकते हैं। लास्टली इसका क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है। तो बोला गया है कि क्या इम्पेडिमेंट्स हैं disposing the huge quantities of discarded solid waste. ये जो सॉलिड वेस्ट है वो क्यों नहीं हम डिस्पोज कर पाते हैं। तो बेसिकली ये जो वे फॉरवर्ड वाले पॉइंट है ना कि क्या रह गया यही लिखना है कि क्या प्रॉब्लम्स हैं जिसकी वजह से नहीं होता है, and how do we remove the safely safely the toxic waste that have been that have been accumulated. That means toxic waste को कैसे हैंडल करना, उसके भी प्रीवियस जो रूल्स है, ई वेस्ट वाले रूल्स एंड ऑल, उसको हम लोगों को इसमें यहाँ पर लिखना पड़ेगा। सो, ये आपको बता दिया गया कि देखिए ये ये चीज़ें आप कर सकते हो, ऐसा ये यहाँ पर है इस क्वेश्चन, इस पूरे टॉपिक में। आप इसके बेसिस पर, इस टॉपिक के बेसिस पर अपने आंसर अटेम्प्ट करके सबमिट कर सकते हैं। That is it for today's lecture. Thank you.